मैं सुसील तिवारी अपने यूटूब चैनल से अस मुलाकात आधरनिस्त्री ओजेस्वी चावला पुलिश उपादिक्षक पत्पक कारे रत है सर मेरे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है तैंक्यू वेलकम कहते है सर जो आज आपने मुकाम हासिल किया पूरे भारत के उन जुवाओं के लिए बहुत बड़ा दारण है जो कि आज वंडे एकजाम या फिर बड़ी परतोकिताओं की तैयारी करते है सर सबसे पहले मैं आपकी सफलता का राज जानना चाहूंगा देखे सफलता कोई भी अचीव करे उसके लिए एक तो अनुसाशन चाहिए बता है बहुत जुरूरी और एक परिवार का सपोर्ट अच्छा मिला जारा गयते है तो यही दो मैं मूल मंत्र बताऊंगा जिसकसे जो मेरे जीवन में जारा कहते है सर जब जब आप विद्यार्थी जीवन में होंगे कभी ऐसा सोचा था कि इस मुकाम पर आप पहुचेंगे या फिर बश्पर में वो दिमाग में था या फिर परिवार के किसी बड़े लोगों ने ट्रीट किया था कि नहीं आप को जी तैयारी करने है जो बच्चे आज तैयारी करते हैं कुछ नंबरों से चूक जाते हैं और फिर इंटर्व्यू में जाते जाते चट जाते हैं मैं इसे हासिल नहीं कर पाऊंगा देखिए मैं जो भी प्रतियोगी परिक्षा हो चाहिए UPSC हो UPCS हो या कोई अन्य परिक्षा हो जड़ा कहते है आज के टाइम में आपको यह धियान रखना है कि मेंली एक तो आप इंटरनेट का प्रियोग जरू कीजिए इंटरनेट के प्रियोग करके आप जरा कई साही चीजे जो आप बुकों में नहीं ढूंड पाएगे कहते हैं आपको बहुत ही असानी से कई सवालों के जवाब मिल जाएगे तैयारी कैसे करनी है बाग कीजिए आप यही ले लिए इंटरनेट का साही स्माल कीजिए दूसरा आप यह के जिए कि अनुसासन नियम एसा मत्सोचे हैज तो मुस्के एक महेना पहले या ती महेने बेल तैयारी करके हम परिक्षा पास कर लिए यह नियम बहुत जरूरी है रोजाना आप केवले एक घंटा ही निकाली है पर लगाता रोजाना छे महीने एक साल जो जैसे प्रतियोगी परिक्षा उसके हिसाब से डेली लगाता परिश्रम केजिए तो अनुसाचन होना बहुत मंजेल हो चाहे पतियोगी परिक्षा हो या चाहे कोई वार अपनी जॉब कर रहे हो हमेशा एक सिधान्त है मध्यम्मार का वह लेकर चलिए रहा कहते है अगर आप सोचल मीडिया पर एक्टिविजान चाहते है रही गयाते है उसमें यह नहीं कि आप पूरी तरीकी से त्या मार्ग बना के चलेगे तो आप जीवने सफलते रूप आएगे यह है इसका सर वजपर में कभी ऐसा कुछ वाक्या हुआ हो जब आप पढ़े नहों कि लोगों ने कहा हो कि नहीं पढ़ना है आप घूम रहे हैं देखिए जातर हम सभी लोग मध्यम वर्गे परिवार से है सबसे जादा जो motivation का काम करता है वो होता है कि आप किसी को कहने की ज़रूत नहीं पढ़ती है अपने परिवार को देखते है कहते हैं तो हर परिवार में मध्यम वर्गे कभी आप समय आता है कि वो संकट से मुसीबत में गज़रता है तो आदमी उसको ही देखता अपने आप these are caught from the environment आप catch करते हैं चीज़े करते हैं आप देखते हैं यह सब कुछ हो रहा है तो आप खुद ही फैसलार लेते हैं बच्पन में बच्पना होता है आप खेलते हैं लड़ाई करते हैं पर एक एज के बाद आपको यह समझ आ जाती है अपने परिवार को देखकर यह सब को देखकर यह आप एक मंजिल रहा पकड़ लेते हैं कि मुझे इस मंजिल पर जाना है तो यह सब वही कॉमन है जो सब कह रहा है आपका बहुत दो धन्यवाद मैं सुसील तिवारी सुधंतर पत्रकार आपने अपने छोटे भाई को समय दिया जो लोग देख रहे हैं सर आप जैसे जो लोग मिलते हैं मैं अपने चैनल से डालने की कोसिस करता हूँ जो बच्चे हैं उस मुकाम को पा सके अच्छी तैयारी कर सके मेरी लिए सर आपका क्या संदे से जो लोग सुन रहे हैं बढ़िया कर रहे हैं आप ज़रा कहते हैं कि आप इस तरीके से अगर इतने सारे पती होगी परिक्षा में जो बच्चे कहते हैं कई सारे बच्चे जिनने काईटनेस नहीं मिल पाती परिवार से या कहीं से आस-पास से रहा है इतने साधन नहीं होते तो उनके लिए यह चैनल ही है जिसमें देखेंगे लोग को सुनेंगे कहते हैं और कुछ अंकों से कई रह गए होगी किसी परिक्षा में निराश नहीं हो जड़ा आशा रखें आगे होगी सफलता है यह पक्का आती है अगर आप परिक्षाम करेंगे तो सफलता आएगी कहते हैं जैसे कि ओन तो इसमें दीजे कि मैं इतने समय तक त्यारी करूँआ कहते हैं एक बात पर यह भी मान के चलिए अगर नहीं होता तो उसमें रिग्रेट रखने की बात नहीं हो सकता है आप और किसी काम में अच्छे हो जारा कहते हैं जैसे कई मेरे दोस्त है उनके इस परिक्षा में नहीं ह तो बिजनस बहुत अच्छे निकल गए कहते हैं बहुत ही अच्छे बिजनस में मन गए है तो हर आदमी यह मतमान के चलिए कि किवल एक यह रास्ता है आपने अगर यह फैसरा लिया कि पतियों की परिक्षा दे नहीं है आप दीजिए एक समय रखे तीन साल चार साल आप त बिजनस में बहुत चाहां निकाल लें तो हमेशा मतलब यह यह कहते हैं कि आप जिंदकी में कहते हैं आप पकड़ लेगे जिंदकी में असफलता पराप करना इस तरीके से आपको जीनी चाहिए मेरे साब से तुग बड़ी बात की मैं सुसील तिवारी अपने यूटूब चैनल से मेरे वीडियो को जरूर देखिए उन युवाओं के लिए जो भी लोग देख रहे हैं और सेयर करिए मेरे साथ सुनीर यादो जी मैं आपका भी धन्यबाद दूँगा आधेंडी ओजस्वी चावला सरकामा इंटेव्यू ले रहा था जो कि पुलिश उपा दिक्षक मेरे वीडियो को देखिए सर मेरे चैनल में छोटे भाई के लिए समय देने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यबाद आपको बहुत धन्यबाद